M.Com.A.B.St. final year के स्टूडेंट्स, Taxation और Tax planning जो आप लोगों का एट्थ पेपर है, आ, मैंने आप लोगों को बहुत बार ये बताया है और आप लोग Taxation के ऑनलाइन कंटेंट भी लेते रहे हैं और क्लास भी अटेंड की होंगी आप लोगों ने। इसके दो पार्ट हैं, Taxation और Tax planning। जहाँ तक Taxation का मामला है तो Taxation में ज़्यादातर कोर्स वही है जो आप लोगों ने बी कॉम पार्ट सेकंड में इनकम टैक्स की पुस्तक से पढ़ा है, और यहाँ एम कॉम में अपने को करनी होती है प्लानिंग। Taxation तो सेकंड ईयर का और एम कॉम में उसी Taxation की आपको प्लानिंग करनी है। तो इसमें आज अपन कुछ थ्योरेटिकल पोर्शन देखेंगे और जिससे शुरुआत करते हैं कि basic framework of direct taxes in India, Bharat में प्रत्यक्ष करों का फ्रेमवर्क है ने, जिसको कहते हैं आधारभूत ढांचा, बेसिक फ्रेमवर्क, वो क्या है। कोई भी संस्था होती है उसका अपना एक ढांचा होता है, स्ट्रक्चर होता है, उसका एक संगठन होता है। तो अपन मोटे रूप से इसको देखेंगे डिटेल में। आप लोग अपनी पुस्तक में ये थ्योरेटिकल पोर्शन है, इसको देखेंगे, इसको अवॉइड नहीं करेंगे क्योंकि अब आजकल पेपर का 60% भाग है वो थ्योरी से मिलके बन रहा है। न्यूमेरिकल का पोर्शन तो केवल 40% ही है, इसलिए आप लोग, हम्म, थ्योरी को नहीं छोड़ें और थ्योरी को अच्छे से पढ़ लें। यदि किसी कर का भार अंतिम रूप से उसी व्यक्ति को वहन करना होता है जिस पर सरकार कर लगाती है, तो ऐसे कर को प्रत्यक्ष कर कहते हैं। अपने को सबसे पहले प्रत्यक्ष करों का ढांचा देखने से पहले ये देखना पड़ता है कि प्रत्यक्ष कर से मतलब क्या है, what do you mean by direct tax. तो डायरेक्ट टैक्स के बारे में यहाँ ये बताया गया है कि यदि किसी कर का भार अंतिम रूप से उसी व्यक्ति को वहन करना होता है, कर वही व्यक्ति वहन करना करता है जिस पर सरकार कर लगाती है, तो ऐसे कर को प्रत्यक्ष कर कहते हैं। और अगर वो व्यक्ति वहन नहीं करता है, वो किसी दूसरे पर उस कर को डाल देता है, तो वो अप्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आता है। तो पहले अपन ने सबसे पहले ये समझ लिया कि प्रत्यक्ष कर होता क्या है। केंद्र सरकार द्वारा कुछ प्रत्यक्ष कर हैं जो लगाए जा सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि वो लगाए ही, लेकिन लगाए जा सकते हैं, जैसे आयकर।
धन कर, जिसको इंग्लिश में कहते हैं वेल्थ टैक्स, संपत्ति कर अथवा संपदा शुल्क, एस्टेट ड्यूटी, उपहार कर, गिफ्ट टैक्स, निगम कर का मतलब है कॉरपोरेट टैक्स या कंपनियों पर जो कर लगता है वो, और एक होता है व्यय कर, एक्सपेंडिचर के ऊपर टैक्स लगता है, एक्सपेंडिचर टैक्स। ये सारे टैक्स ऐसे हैं जिन्हें केंद्र सरकार लगा सकती है। उसके बाद में कुछ कर ऐसे हैं जो राज्य सरकार लगाती हैं और प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आते हैं। कृषि आय पर कर, कृषि भूमि पर धन कर, कृषि भूमि के उत्तराधिकारी पर कर और किसी व्यवसाय पर कर, टैक्स पर कर। तो इस तरह से कुछ कर राज्य सरकार लगा सकती है और कुछ कर केंद्र सरकार लगा सकती है। अब उसके बाद में अगले हेडिंग में अपन देखते हैं भारत में प्रत्यक्ष कर जो हैं उनका इतिहास क्या रहा है और कौन-कौन से ऐसे हैं जो लगते रहे हैं। तो सबसे पहले इनकम टैक्स। इनकम टैक्स के बारे में ज़्यादा डिटेल में बताने की आवश्यकता नहीं है। ये आय के ऊपर कर लगता है और सन उन्नीस सौ उन्नीस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के अनुसार आयकर को केंद्रीय आयों की सूची में सम्मिलित कर लिया गया था, यानी आज़ादी से पहले से टैक्स अस्तित्व में है आयकर। उसके बाद में दूसरा कर होता है वेल्थ टैक्स, धन कर। धन के ऊपर जो कर लगता है उसको कहते हैं वेल्थ टैक्स, और ये उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन के लिए प्रथम बार लागू किया गया था। वर्तमान में अब ये कर समाप्त कर दिया गया है, तो वेल्थ टैक्स अब नहीं लगता है, लेकिन पहले लगता रहा है। तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि है ये एक प्रत्यक्ष कर। पहला प्रत्यक्ष कर था आयकर, दूसरा हो गया धन कर, तीसरा है उपहार कर। कोई गिफ्ट देते हैं तो गिफ्ट के ऊपर टैक्स, और गिफ्ट टैक्स भी अब सरकार ने हटा दिया है। तीस सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे से उपहार कर को समाप्त कर दिया गया है, लेकिन आप लोगों को इनके बारे में वाकिफ़ होना आवश्यक है। तो ये गिफ्ट टैक्स की बात। फिर उसके बाद में एस्टेट ड्यूटी, संपदा शुल्क, यह कर उन्नीस सौ तिरपन में प्रथम बार लगाया गया था। इस कर के द्वारा धन के असमान वितरण में तेजी से कमी आती है। यह कर किसी व्यक्ति के मरने पर उसके द्वारा छोड़ी गई संपत्तियों पर उसके उत्तराधिकारी पर लगाया जाता है। एस्टेट ड्यूटी है वो मृत व्यक्ति ने जो संपत्तियाँ अपने उत्तराधिकारी के लिए छोड़ी हैं उसके ऊपर लगाई जाती है, लेकिन वर्तमान में इसे समाप्त कर दिया गया है। अब ये संपदा शुल्क एस्टेट ड्यूटी नहीं लगता है। और इसी तरह से एक टैक्स है, प्रत्यक्ष कर की श्रेणी में आता है एक्सपेंडिचर टैक्स। आपको परीक्षा में ये कहा जाए कि कोई प्रत्यक्ष करों के उदाहरण दीजिए तो आप इनमें से कोई भी लिख सकते हैं। तो ये पांच कर हो गए एक्सपेंडिचर टैक्स। और एक्सपेंडिचर टैक्स लगता है कि व्यक्ति कोई कितना खर्चा करता है। इस कर को लगाने का उद्देश्य है वो विलासिता की वस्तुओं पर किए जाने वाले व्यय को रोकना था। विलासिता आप लोग जानते होंगे, कुछ अनिवार्यता होती है जो हर एक के लिए बराबर महत्व रखती है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो ऐशो आराम की हैं। तो ये कर इसलिए लगाया गया था कि ऐशो आराम की जो चीज़ें हैं जिनको विलासिता की वस्तुएं अपन कहते हैं, उसके ऊपर खर्चा, खर्चे को रोका जाए। लेकिन वर्तमान में ये कर अब नहीं लगाया जाता, इसको विगत में लगाया जाता रहा है। तो ये अपन ने प्रत्यक्ष करों के कुछ प्रकार आप लोगों ने देखे। फिर उसके बाद में भारत में जो प्रत्यक्ष कर का ढांचा है, जो स्ट्रक्चर है डायरेक्ट टैक्सेस का, उनकी विशेषताओं के ऊपर आते हैं कि उस ढांचे की विशेषता क्या है। आपको परीक्षा में पूछा जा सकता है कि भारत में प्रत्यक्ष कर ढांचे की कुछ विशेषताएं बताइए, तो उन विशेषताओं के ऊपर मैं चर्चा कर रहा हूँ। उसमें प्रत्यक्ष कर ढांचे की जो पहली विशेषता है वो है केंद्र एवं राज्य सरकार के मध्य कार्य क्षेत्र का उपयुक्त विभाजन। केंद्र सरकार और राज्य सरकार के मध्य कार्य क्षेत्र का उपयुक्त विभाजन कर रखा है। कृषि आयकर, कृषि भूमि पर धन कर, कृषि भूमि के उत्तराधिकार कर का संग्रहण राज्य सरकारों के पास है तथा शेष सभी महत्वपूर्ण कर जैसे आयकर है, धन कर है, इनका संग्रहण या कलेक्शन करने का काम केंद्र सरकार के पास में है। तो इस तरह से केंद्र और राज्य सरकार के मध्य कार्य क्षेत्र का स्पष्ट विभाजन है कि कौन से कर राज्य सरकार को कलेक्ट करने हैं और कौन से कर केंद्र सरकार को कलेक्ट करने हैं। दूसरी विशेषता आती है निर्धन व्यक्तियों पर कर नहीं लगना। जो गरीब लोग हैं उनके ऊपर आयकर नहीं लगता है, क्योंकि आयकर के लिए एक निचली सीमा निश्चित कर रखी है जो वर्तमान में ढाई लाख रुपए है। उससे कम जिनकी आय होती है उनके ऊपर कर नहीं लगाया जाता है। तो एक कर ढांचे की ये विशेषता हो गई कि निर्धन व्यक्ति या गरीब व्यक्ति हैं उन पर कर नहीं लगेगा। और, और कर ढांचे की अगली विशेषता में है कर की दरों का प्रगतिशील होना। कर की जो दरें हैं वो प्रोग्रेसिव हैं, यानी आगे से आगे बढ़ती जाती हैं, ज्यों-ज्यों इनकम बढ़ती है आयकर की दर बढ़ती जाती है। तो ये एक विशेषता में शामिल होने वाला है। चौथी विशेषता आप दे सकते हैं देश के आर्थिक विकास के लिए प्रोत्साहन वर्धक। आर्थिक विकास के लिए प्रोत्साहन मिलता है कर प्रणाली से। देश की प्रत्यक्ष कर प्रणाली इस प्रकार से बनाई गई है कि उद्योगपतियों और व्यापारियों को देश का आर्थिक विकास करने के लिए प्रोत्साहन मिलता है। उनको इस उद्देश्य के लिए अनेक तरह की छूट और रियायतें दी गई हैं, जैसे मुक्त व्यापार क्षेत्र, फ्री ट्रेड जोन और विशिष्ट आर्थिक क्षेत्र, स्पेशल इकोनॉमिक जोन सेज में स्थापित उद्योगों के लाभों का कुछ वर्षों तक करमुक्त होते हैं। तो इस तरह से देश के आर्थिक विकास के लिए ये उद्योगपतियों और व्यापारियों को कर ढांचा है वो प्रोत्साहन देता है। फिर इस कर ढांचे की अगली विशेषता है पर्याप्त लोच। हमारे देश में प्रत्यक्ष कर प्रणाली में पर्याप्त लोचशीलता है, यानी फ्लेक्सिबल है। इसमें अपन परिवर्तन कर सकते हैं। रेट कई बार इनकम टैक्स की दरें कम भी करते हैं और परिस्थिति के अनुसार ज़्यादा भी की जा सकती है, यानी कर ढांचे में बदलाव आसानी से हो सकता है। अगली विशेषता बचतकर्ताओं को प्रोत्साहन। जो लोग सेविंग करते हैं उनको प्रोत्साहन दिया जाता है और सेविंग के लिए उनको कर में छूट मिलती है, जो धारा अस्सी सी के अंतर्गत डेढ़ लाख रुपए तक के निवेश पर उनको छूट मिलती है। ये आपने सेकेंड ईयर की इनकम टैक्स में पढ़ा होगा कटौतियों वाले चैप्टर में।
और फिर अगली एक विशेषता है जटिल कर प्रणाली। हमारी प्रत्यक्ष कर प्रणाली इतनी जटिल है कि सामान्य व्यक्ति के लिए इसकी जानकारी रखना अत्यंत कठिन है। तो ये एक विशेषता है। कर प्रणाली से जुड़े हुए अधिकारी, वकील, प्राध्यापकों के लिए भी इन विभिन्न अधिनियमों की समस्त व्यवस्थाओं को याद रखना बहुत कठिन है। तो बहुत सारे नियम दे रखे हैं, उपनियम दे रखे हैं। इस तरह से ये एक जटिल कर प्रणाली है जो इसकी विशेषता के रूप में आप लिख सकते हैं। और लास्ट में एक विशेषता बताएँगे, समाजवादी समाज की रचना में सहायक समाजवादी समाज। समाजवादी समाज का मतलब होता है जहाँ बराबरी की बात होती है और यहाँ ये कर ढांचे के द्वारा ये कोशिश की जाती है कि धनी व्यक्ति अधिक टैक्स दें और कम धनी कम टैक्स दें और जो धनी नहीं है वो टैक्स नहीं दें। इस तरह से समाजवादी समाज की रचना में ये सहायक है। फिर उसके बाद में अगले हेडिंग में अपन लेंगे कि ये जो कर ढांचा है इसके दोष क्या हैं। हर एक के कुछ लाभ भी होते हैं, कुछ हानियाँ भी होती हैं। हमारा जो प्रत्यक्ष कर ढांचा है उसमें क्या कमियाँ हैं, क्या दोष हैं, उसमें सबसे पहले आप कह सकते हैं कर प्रणाली में वैज्ञानिकता का अभाव। यहाँ कर प्रणाली में साइंटिफिक सोच का अभाव है। भारतीय कर प्रणाली में प्राय प्रतिदिन परिवर्तन होते रहते हैं। ये परिवर्तन अल्पकालीन हित को ध्यान में रख के ही किए जाते हैं। इन परिवर्तनों में दूरदर्शिता का अभाव होता है। जितने जल्दी और अधिक मात्रा में परिवर्तन भारतीय कर प्रणाली में होता है, उतना परिवर्तन दुनिया के अन्य किसी भी देश में नहीं होता। तो एक तो ये हो गया कि कर प्रणाली में वैज्ञानिकता का अभाव है, जल्दी जल्दी कर प्रणाली में अपन बदलाव करते रहते हैं, ये दोष है। फिर कर की अत्यधिक ऊँची दरें होना, कर की जो दरें दे रखी हैं वर्तमान में वो अन्य देशों से तुलना करते हैं तो कर की दरें अपने यहाँ काफ़ी ज़्यादा है। फिर अगला दोष है कर वंचकों को प्रोत्साहन। जो लोग कर की चोरी करते हैं, कर को बचाते हैं, उनको प्रोत्साहन, कर वंचकों को प्रोत्साहन। विभिन्न कर अधिनियमों में इस तरह की व्यवस्थाएँ की गई हैं जिसमें स्पष्टता का अभाव होता है। इसके परिणाम स्वरूप कर वंचक हैं वो वकीलों के माध्यम से कर वंचना का रास्ता निकाल लेते हैं। इस प्रकार कर का भार केवल ईमानदार करदाता को ही वहन करना पड़ता है। फिर उसके बाद में अगला दोष आप कह सकते हैं अत्यधिक खर्ची, खर्चीली पद्धति।
हमारे देश में प्रत्यक्ष करदाताओं की संख्या पाँच परसेंट से अधिक नहीं है, जो संपूर्ण देश में बिखरे हुए हैं। इनसे करों की वसूली और संग्रहण के लिए कर्मचारियों की एक लंबी फौज सरकार को रखनी पड़ती है, जिससे इन करों से प्राप्त राशि का बहुत बड़ा भाग वेतन और भत्तों के रूप में ही देना पड़ता है। तो इस तरह से ये बहुत ज़्यादा खर्चीली प्रणाली है। ईमानदार एवं कर्तव्यनिष्ठ अधिकारियों का अभाव। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के बारे में आम जनता में ये परसेप्शन रहता है कि उनके अधिकारी और कर्मचारी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा के पैमाने पर खरे नहीं उतरते हैं। ईमानदार व्यक्तियों को ईमानदारी का इनाम दिए जाने की बजाय जो ईमानदार व्यक्ति हैं उनको ईमानदारी का इनाम देने के बजाय कष्ट दिए जाते हैं, उनका स्थानांतरण कर दे कर देते हैं या पदावनति या झूठे आरोपों का सामना करना पड़ता है। तो ये एक दोष हो गया, ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ अधिकारियों का यहाँ अभाव है। प्रेरणा का अभाव। जो करदाता ईमानदारी से कर का भुगतान करता है उसे सरकार की ओर से कोई सुविधा या प्रेरणा नहीं दी जाती है। ये भी एक दोष के रूप में अपन देख सकते हैं। असंतुलित कर व्यवस्था, इम्बैलेंस्ड टैक्स सिस्टम। हमारे देश की प्रत्यक्ष कर प्रणाली में देश के कुछ व्यक्तियों पर ही कर लगाया जाता है। देश की 60 परसेंट से अधिक जनसंख्या कृषि पर निर्भर है तथा कृषि को केंद्रीय आयकर से मुक्त रखा गया है, इसलिए वो सबको कर के दायरे में नहीं लाया गया है। और एक लास्ट का दोष करेंगे, कर निर्धारण में अत्यधिक विलंब। कर का जो निर्धारण किया जाता है उसमें बहुत अधिक समय लग जाता है। बार बार करदाताओं को विभाग में, ऑफिस में बुलाया जाता है, तो करदाताओं को मानसिक परेशानी होती है। इस तरह से ये दोष हो गए। और दोष के बाद अगले टर्म पर आ, अपन प्रत्यक्ष करों के ढांचे में सुधार के लिए कुछ सुझाव देंगे। तब तक आप लोग इसकी थ्योरी को पढ़ना शुरू कर दें। Thank you.